अस्सलाम वालेकुम। इस वीडियो में हम आ, उन यूआरएल्स को डिस्कस करेंगे जो कि हम कीवर्ड रैंकिंग के लिए यूज़ करते हैं। करंटली हम आ, दो टाइप के यूआरएल्स यूज़ करते हैं, एक custom domain hidden keyword URL और custom custom domain time stamp super URL. तो सबसे पहले इन दोनों को डिस्कस कर लेते हैं ताकि डिफ्रेंशिएट कर पाएँ आप दोनों के बीच में। Custom custom domain hidden keyword URL जो है वो हमें एक टू स्टेप यूआरएल होता है जो कि Amazon प्रोडक्ट सर्च पेज पे ले जाता है और फ़िल्टर कर देता है दूसरे एसिन्स को। जबकि custom domain time stamp URL जो है वो डायरेक्ट आपको अपने प्रोडक्ट आपके प्रोडक्ट डिस्प्ले पेज पर ले जाता है और लेकिन वो भी होता थ्रू अ कीवर्ड ही है। आपको दोनों की एग्जांपल्स शो कर देता हूँ ताकि ये चीज़ और क्लियर हो जाए। यहाँ मैंने दो टाइप के यू आर एल्स ओपन किए हुए हैं जिसे मैं आपको एक्सप्लेन करूँगा। अब ये टाइम स्टैम्प you R L है और इसमें आप देख सकते हैं कि ऑलरेडी हमारे जो कीवर्ड है हमारा जिससे हमने सर्च किया हुआ है और क्यू आई डी दोनों इसमें मौजूद है और डायरेक्ट इसने हमें प्रोडक्ट डिस्प्ले पेज जो है हमारा, हमारी लिस्टिंग का, उस पर हमें लैंड हुए हैं हम। दूसरी तरफ ये हमारा हिडन कीवर्ड यूआरएल है जिसमें हमारा एसिन फिल्टर हुआ हुआ है, ठीक है, और आपको यहाँ हमारा कीवर्ड भी नज़र आएगा। ये एक टू स्टेप यूआरएल है। इसको ओपन करते ही Amazon सर्च पेज पर बाकी जो दूसरे एसिन्स होंगे वो फ़िल्टर आउट हो जाएंगे और सिर्फ शो होगा आपका एसिन जो भी आपने यूआरएल बनाते हुए एसिन पुट किया होगा। तो ये टू स्टेप कहलाता है। फर्स्ट स्टेप होता है Amazon सर्च पेज पे आने का और सेकंड स्टेप में इसे कोई भी ओपन करता है और फिर बाय करता है। तो इस वीडियो में आ, मैंने दोनों यूआरएल्स जो हम यूज़ करते हैं, टाइम स्टैम्प और हिडन कीवर्ड, उन्हें क्लियर कर दिया है ताकि आप दोनों को डिफ्रेंशिएट और प्रॉपरली यूज़ कर पाएँ।